तो पोषण के बारे में बातचीत करने से पहले सवाल यह आता है कि हम सब खाना खाते ही क्यों हैं? हम खाना इसलिए खाते हैं क्योंकि इससे हमें पोषक तत्व मिलते हैं और जिससे हमें ताकत मिलती है और हमारे शरीर की सारी ज़रूरी प्रक्रम चलते हैं। अब स्क्रीन पे आपको कुछ जंतु दिए हुए हैं और कुछ खाना दिया हुआ है, तो आप इन जंतुओं को उनके मुख्य खाने के साथ मिलाना है। इस प्रश्न को खुद से हल करने का प्रयास करें। चलिए अब इसका हल देखते हैं। तो आप सबने शायद शेर को मांस से मिलाया होगा। हम सब जानते हैं शेर मांस खाता है, बकरी घास खाती है और छिपकली छोटे-छोटे कीड़ों को खाती है। इसका मतलब है हर जीव के खाने का स्रोत अलग-अलग होता है। कुछ अन्य जीव तो ऐसे भी होते हैं जो पौधे और जंतुओं को बिना मारे उनसे पोषण प्राप्त करते हैं। ऐसे जीवों को हम परजीवी कहते हैं। अंग्रेजी में इन्हें पैरासाइट्स कहा जाता है। इसके उदाहरण हैं किलनी, जूं, जोंक, पेट के कीड़े, अमरबेल इत्यादि। अगर हम पौधों की बात करें तो वो अपना खाना सूरज की रोशनी में खुद बनाते हैं। बिल्कुल इसी तरह कुछ जीवाणु भी ऐसे होते हैं जो सूरज की रोशनी का इस्तेमाल करते हैं और अपना खाना खुद बनाते हैं। तो ऐसे जीवों को जो अपना खाना खुद बनाते हैं उन्हें हम स्वपोषी जीव कहते हैं। अंग्रेजी में इसे ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म कहते हैं। उदाहरण के लिए पौधे और कुछ जीवाणु। तो अगर हम बात करें हमारी और हमारे ही जैसे जंतुओं की जो अपना खाना जटिल रूप में खाते हैं, जटिल रूप का मतलब है कि ये खाना हमारे अंदर जाकर टूटेगा और इसके पोषक तत्व हमारे अंदर हजम होंगे। तो ऐसे जीव जो जटिल रूप में अपना भोजन खाते हैं उन्हें विषमपोषी जीव कहते हैं। अंग्रेजी में इन्हें हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स कहा जाता है। कवक, जिसे हम अंग्रेजी में फंगी कहते हैं, भी विषमपोषी जीवों के समूह में आते हैं। इससे पहले कि हम आने वाली वीडियो में और चर्चा करें, उससे पहले आपसे एक सवाल पूछते हैं। निम्न में से किसे जीवित जीवों का विशेष गुण नहीं कहा जा सकता है? सांस लेना, भोजन करना, प्रतिक्रिया देना और वृद्धि करना। इस प्रश्न का हल सोचें। चलिए अब इसका उत्तर देखते हैं। चौथा ऑप्शन वृद्धि करना, क्योंकि यहाँ तक कि पहाड़ और ग्लेशियर भी वृद्धि करते हैं, लेकिन ये तो निर्जीव है। हमें आशा है कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। आगे आने वाले वीडियो में हम कुछ विभिन्न प्रकार के पोषण के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। धन्यवाद।